बाजार के हज़ार रुपए किलो के मिठाई भी बेस्वाद है। जब आप अपने हाथों से Raksha Bandhan के दिन इतनी आसानी से स्वादिष्ट और हेल्दी मिठाई घर में ही बनाते हैं और अपने प्यारे प्यारे भैया के कलाई पर राखी बांधने के बाद जब आप उनका मुंह मीठा इस अमेजिंग मिठाई से कराएंगे तो आप मेरा यकीन मानिए उनके लिए किसी सरप्राइज़ से कम नहीं होगा। तो आज मैं आपके लिए Raksha Bandhan special stuffing mango sweet की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये खाने में इतनी डिलीशियस होती है कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी खूब पसंद करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। stuffing mango sweet बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि स्टफिंग का मिक्सचर बनाएंगे, मतलब कि इसके लिए मावा बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में 500 ml cow milk gas on करके गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें जैसे ही उबाल आ जाएगा गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो इसमें उबाल आ गया है और अब हम इसे लगातार चलाते हुए उबालते रहेंगे जब तक कि दूध जलकर मावा के टेक्सचर में ना आ जाए। तो यहाँ पे दूध जलने के बाद थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो इसमें दो बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चीनी की मात्रा को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं या फिर इसके जगह पे मिश्री का भी यूज कर सकते हैं। तो इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि चीनी पिघल न जाए और ये पककर मावा के टेक्सचर में ना आ जाए। तो अब हम इसमें एक चुटकी केसर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। इसे डालने से इसमें कलर और स्वाद दोनों बहुत ही अच्छा आ जाता है। अगर आपके पास केसर नहीं है तो इसे स्किप कर दे। तो यहाँ पे ये मावा बनकर तैयार है और ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो गैस के फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ और ये जब पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तो इसे एक बोल में निकाल लेंगे। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा साइज का नारियल लिया है। आप इसे बनाने के लिए छोटा या बड़ा कोई भी नारियल का यूज कर सकते हैं। और साथ में ही दो छोटे साइज का लंगड़ा आम लिया है। नारियल और आम दोनों को पानी से अच्छे से धोकर रख लिया है। तो अब हम नारियल को तोड़कर इसका पानी और इसके ऊपर के पार्ट को अलग करेंगे।
तो इसे तोड़ने के लिए कोई वजनदार सामान का यूज करें। मैं इसे मूसल से तोड़ रही हूँ, इससे ये आसानी से टूट जाता है। इसे तोड़ने से पहले इसके नीचे में कोई बर्तन रख ले ताकि जब इसका पानी निकले तो बर्बाद ना हो जाए। तो अब हम ये जो नारियल का पानी निकला है इसे एक बोल में डाल देंगे और इसे बाद में छन्नी से छान कर पी जाएंगे, फेंकेंगे नहीं। तो इसे अलग रख देती हूँ और नारियल के ऊपर वाले पार्ट को निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से ये नारियल का ऊपर वाला पार्ट अलग हो गया है। तो अब हम सभी नारियल के टुकड़ों का छिलका निकालेंगे। तो नारियल के टुकड़ों के छिलका को एक एक करके चाकू या पीलर के हेल्प से निकाल लेंगे। ये कच्चा नारियल है तो आसानी से इसका छिलका निकल जाता है। तो मैंने इसका छिलका निकाल कर रख लिया है। तो अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करेंगे ताकि जब हम इसे ग्राइंड करेंगे तो ये बारीक पिस जाए। आप इसे बनाने के लिए डेसिकेटेड कोकोनट का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ताज़ा कच्चा नारियल में एक अपनी मिठास होती है और ये सभी जगह बड़ी ही आसानी से मिल भी जाती है। इसके सेवन करने से हमारे शरीर के हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूती मिलती है और साथ में ही इसमें कॉपर, सेलेनियम, आयरन भी मौजूद होती है। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम है या ज़्यादा मेहनत करने का मन नहीं है तो आप इसे सूखे नारियल से भी बना सकते हैं। तो मैंने इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो उसके लिए हम एक जार ले लेंगे। तो इसमें सबसे पहले छः से सात काजू और छः से सात बादाम डालकर थोड़ा ग्राइंड करेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, दरदरा ही रखेंगे। तो इसमें ढक्कन लगाकर ग्राइंड करके आपको दिखाती हूँ। तो इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है, ढक्कन निकालकर चम्मच से दिखाती हूँ। तो इसका इस तरह का ही टेक्सचर रखना है। तो इसे एक बोल में निकाल लेती हूँ और अब हम सेम जार में कटे हुए ताज़े नारियल डालकर बारीक ग्राइंड करेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसे एक बोल में निकाल लेंगे। उसके बाद हम आम का छिलका चाकू के हेल्प से निकाल लेंगे। फिर इसके गूदा को कट करके जार में डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसे बनाने के लिए लंगड़ा आम का यूज किया है, जिसे मालदा आम भी कहते हैं, और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मीठा होता है। आप इसे बनाने के लिए पल्पी, जूसी और मीठा आम का यूज करें। वैसे इसे अगर अल्फांसो आम से बनाया जाए तो ये और भी अच्छा बनेगा।
आम का सीज़न लगभग अब ख़त्म होने को है, लेकिन अभी भी बाज़ार में लंगड़ा आम मिल रहा है। आम का स्वाद इतना अच्छा होता है कि सालों भर हम लोग इसे खा सकते हैं और इसमें fibre, protein, potassium, vitamin A, vitamin C और भी बहुत सारे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। तो अब हम इसमें दो बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे। आप इसकी मात्रा को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आम ज़्यादा मीठा है तो आप इसे स्किप कर दें। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसे एक बोल में निकाल लेंगे। उसके बाद गैस ऑन करके कढ़ाई को गर्म करेंगे। कढ़ाई के गर्म होते ही गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें ग्राइंड किए हुए नारियल को डालकर आठ से दस मिनट भूनेंगे, जब तक कि इसका नमी ना सूख जाए। तो यहाँ पे ये भुन गया है, आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ड्राई हो गया है। तो इसमें ग्राइंड किए हुए मैंगो प्यूरी को डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ने लगे। जब ये पूरी तरह से पक जाएगा तो कढ़ाई में एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। तो यहाँ पे ये पक गया है और नारियल भी तेल छोड़ रहा है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इस मिक्सचर में से छोटे-छोटे पोर्शन लेकर दोनों हथेलियों के बीच में रखकर इस तरह से गोल-गोल करते हुए बॉल का आकार देंगे ताकि स्टफिंग करते टाइम आसानी हो। तो इस तरह से बनाकर हम रख लेंगे। तो इस तरह से बनाकर रख लेने के बाद हमने जो कच्चा नारियल और आम से मिक्सचर बनाया था उसमें से थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे और इस तरह से हाथ से थोड़ा फैला देंगे। इसमें बनाए हुए मावा के बॉल को डालकर अच्छे से ढककर बंद कर देंगे। फिर दोनों हथेलियों की सहायता से गोल गोल घुमाते हुए बॉल का आकार दे देंगे। फिर इसे डेसिकेटेड कोकोनट में कोटिंग कर देंगे ताकि ये सभी आपस में चिपके नहीं और ये देखने में भी बहुत ज़्यादा डिलाइट लगती है। तो इसे एक एक करके इस तरह से बनाकर रख लेंगे। आप इसे छोटा या बड़ा साइज में बना सकते हैं। तो मैंने इसे बनाकर रख लिया है और यहाँ पे ये टोटल बीस stuffing mango sweet बने हैं। तो अब हम इसे कटे हुए पिस्ता और केसर से गार्निश कर देंगे ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगे। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसे स्किप कर दें। तो अब हम इसे दूसरे प्लेट में डाल लेंगे ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे।
तो ये हमारा बेहद ही स्वादिष्ट और हेल्दी stuffing mango sweet खाने के लिए रेडी है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं और खाएं, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपकी स्वीट कैसी बनी। तो आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो आपसे मैं फिर मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.